Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ladies sweater, cardigan, koti, jacket, gents half sweater, full sweater, jacket, बच्चों के all project, cap, blanket, frock, girls sweater आदि में अप्लाई कर सकते हैं। बन के बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने टू के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने टू फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। अब देखिए पैटर्न की फर्स्ट रो फ्रंट साइड से, तो देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, पहला फंदा उतार लेना है। धागा अपनी साइड करेंगे जाली डालने के लिए। ये देखिए इस तरीके से हमने सिलाई में धागे को लपेटते हुए एक जाली डालना है। धागा आगे कर लेंगे और दो का एक कर लेंगे, ये दो का एक कर दिया। फिर देखिए नेक्स्ट हम यही प्रोसेस रिपीट करेंगे। ये देखिए सिलाई में धागा लपेटेंगे और नेक्स्ट हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे, ये दो का एक कर लेंगे। ये देखिए फिर देखिए सिलाई में धागा लपेटेंगे, दो का एक कर लेंगे इस तरीके से। फिर सिलाई में धागा लपेटेंगे, दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। फिर हम सिलाई में धागा लपेटेंगे, दो का एक कर लेंगे। फिर हम सिलाई में धागा लपेटेंगे जाली डालने के लिए, फिर नेक्स्ट हम दो का एक कर लेंगे। फिर देखिए हम सिलाई में ऐसे धागा लपेटेंगे और दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। फिर सिलाई में धागा लपेटेंगे, दो का एक कर लेंगे। फिर सिलाई में ऐसे जाली डालने के लिए धागा लपेटेंगे और दो का एक कर लेंगे। ये देखिए लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। हमारे प्रोजेक्ट में जितने भी फंदे होंगे हमने फ्रंट साइड से फर्स्ट रो में यही प्रोसेस रिपीट करते हुए अपनी फर्स्ट रो कंप्लीट कर लेनी है। अब देखिए रॉन्ग साइड से सेकंड रो, सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। ये एक फंदा हमने उल्टा बुना। फिर देखिए यहाँ पे धागा ऐसे ही अपनी साइड रखेंगे जाली डालने के लिए। पहले हम नेक्स्ट फंदा ऐसे बिना बुने उतार लेंगे। जो जाली से बना फंदा है इसको हमने बिना बुने उतारना है और जो धागा अपनी साइड है इसको ऐसे सिलाई में लपेटते हुए फिर आगे लाएंगे और नेक्स्ट फंदा उल्टा बुन लेंगे इस तरीके से। अब देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको हम राइट अब देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको हम लेफ्ट नीडल से उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप कर देंगे। ये देखिए, फिर धागा अपनी साइड रखेंगे जाली डालने के लिए। नेक्स्ट फंदा हम पहले बिना बुने उतारेंगे, फिर हम यहाँ पे जाली डालेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे जाली डालनी है। सिलाई में धागा लपेटते हुए आगे लाएंगे और एक फंदा उल्टा बुनेंगे। अब देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे इस तरीके से। देखिए ये, फिर देखिए ये धागा अपनी साइड रहेगा जाली डालने के लिए। नेक्स्ट फंदा ऐसे बिना बुने उतारेंगे, फिर ऐसे सिलाई में धागा लपेट के आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा बुन लेंगे। फिर देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे। नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होगा इस तरीके से। देखिए ऐसे, ये देखिए धागा अपनी साइड, नेक्स्ट फंदा उतारेंगे, फिर सिलाई में धागा लपेटते हुए आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा। अब जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है इस फंदे को ऐसे उठाएंगे, आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे, धागा अपनी साइड, नेक्स्ट फंदा ऐसे उतार लेंगे, सिलाई में धागा लपेटते हुए आगे लाएंगे और नेक्स्ट फंदा उल्टा बुन लेंगे। फिर देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको आगे वाले के ऊपर से स्लिप कर देंगे, धागा अपनी साइड, नेक्स्ट फंदा उतारेंगे, सिलाई में धागा लपेटते हुए आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा, बिना बुना फंदा आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे। फिर देखिए धागा अपनी साइड, नेक्स्ट फंदा बिना बुने, सिलाई में धागा लपेटते हुए आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा। अब जो बिना बुना फंदा है इसको लेफ्ट नीडल से उठाएंगे, आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे। लास्ट के देखिए दो फंदे उल्टे आ जाएंगे। ये देखिए, तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, ये पहला फंदा उतार लेना है। अब देखिए नेक्स्ट धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, ये एक फंदा उल्टा बुना। फिर यहाँ पे देखिए हमने एक जाली डालनी है, तो ऐसे सिलाई में धागा लपेट लेंगे, धागा लपेटते हुए आगे लाएंगे और देखिए नेक्स्ट हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। ये देखिए इस तरीके से ये हमारा पैटर्न रिपीट होने लग गया। फिर देखिए सिलाई में धागा लपेटेंगे, दो का एक करेंगे, फिर सिलाई में धागा लपेटेंगे, दो फंदे एक साथ बुनेंगे, ये दो का एक कर लेना है। फिर देखिए सिलाई में यहाँ पे जाली डालने के लिए धागा लपेटना है और आगे लाना है, दो फंदे एक साथ बुनने हैं। ये देखिए उल्टे बुनेंगे, इन दोनों फंदों को एक साथ बुनेंगे। ये देखिए धागा आगे ही रहेगा, तो देखिए जाली डालेंगे तो ऐसे सिलाई में धागा लपेटते हुए धागे को आगे लाएंगे, फिर दो का एक कर लेंगे, दो फंदे एक साथ बुनेंगे और उल्टा बुनना है इस तरीके से। फिर देखिए ऐसे ये दो का एक कर लेना है, फिर ऐसे जाली डालेंगे, फिर दो का एक करेंगे, फिर एक जाली डालेंगे, दो का एक कर लेंगे। इस तरीके से ये देखिए लास्ट के फंदे देखिए एक उल्टा आ जाएगा और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। आप देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो, पहला फंदा उतार लेंगे, ये पहला फंदा उतारा। अब देखिए नेक्स्ट एक दो, दो फंदे उल्टे, दो फंदे उल्टे, धागा अपनी साइड रहेगा। नेक्स्ट फंदा हम बिना बुने उतारेंगे। फिर यहाँ पे देखिए ये जो धागा है इसको ऐसे पीछे ले जाएंगे, सिलाई पे लपेटते हुए आगे लाएंगे और एक फंदा उल्टा। अब देखिए जो बिना बुना फंदा है इसको आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे। फिर धागा अपनी ही साइड रहेगा। नेक्स्ट फंदा हम पहले बिना बुने उतारेंगे, फिर सिलाई में धागा लपेटते हुए आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा। फिर इस फंदे को देखिए आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे। फिर नेक्स्ट फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर सिलाई में धागा लपेटते हुए आगे लाएंगे, फिर एक फंदा उल्टा, बिना बुना फंदा आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करना है। फिर नेक्स्ट फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर सिलाई में धागा लपेटते हुए आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा। फिर इस फंदे को देखिए आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे, धागा अपनी ही साइड रहेगा। नेक्स्ट फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर ऐसे पीछे ले जाएंगे धागे को और सिलाई में लपेटते हुए आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा, बिना बुना फंदा आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे। नेक्स्ट हमें सेम प्रोसेस रिपीट करना है। ये देखिए फिर धागे को अपनी साइड रखेंगे और ये वाला फंदा ऐसे उतार लेंगे, फिर ऐसे एक फंदा उल्टा, बिना बुना फंदा आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे, लास्ट वाला फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, रो फिफ्थ रो में भी हमारा पैटर्न रिपीट होगा। अब हमने अपने पैटर्न को ऐसे ही रिपीट करते जाना है। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.